The ultimate Indian में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो आज फिर हम वेस्ट बंगाल से अपडेट्स लेके आ गए हैं। सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि ऐसे ही हम इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेके आते रहते हैं वेस्ट बंगाल से। तो आज का पहला अपडेट है Red Cow Dairy से लेके। Red Cow Dairy, जिसको कि बंगाल का अमूल भी बोला जाता है, तीन रुपए से नारायण मजुमदार ने 1975 से दूध बेचने का काम शुरू किया था, तब उनको तीन रुपए मिलते थे। उसके बाद 1997 में उन्होंने अपनी कंपनी शुरू की Red Cow Dairy, और आज Red Cow Dairy 800 करोड़ का टर्नओवर करती है हर साल और पूरे बंगाल में छा गई है। करीब करीब तीन लाख से ज़्यादा फार्मर्स के साथ जुड़ी हुई है। वेस्ट बंगाल के 12 डिस्ट्रिक्ट्स में है Red Cow Dairy, और दोस्तों धीरे धीरे करके अलग अलग प्रोडक्ट्स लॉन्च करती जा रही है Red Cow Dairy. इसी के लिए Red Cow Dairy ने पूर्व बर्धमान में अपना एक और प्लांट लॉन्च कर दिया है। उस उस प्लांट में दही और पनीर वगैरह का प्रोडक्शन होगा। और भी उनके प्लान्स है पूरे वेस्ट बंगाल में और भी अपने आप को एक्सपैंड करने का, और भी प्रोडक्ट्स लेके आने का, जैसे अभी सॉस वगैरह भी आ गए हैं उनके, और ऐसे डेयरी से जुड़े हुए काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। अगर आपको नारायण मजुमदार की और Red Cow Dairy की पूरी स्टोरी जाननी है तो कमेंट बॉक्स में येस लिखिए, अगली वीडियो में इनकी स्टोरी पे लेके आऊँगा। दूसरा अपडेट है ई रिक्शा से रिलेटेड, जिसको कि बंगाल में टोटो बोला जाता है। तो हुगली डिस्ट्रिक्ट में एक टोटो कंपनी बहुत ही बढ़िया कर रही थी, ई रिक्शा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बहुत ही बढ़िया कर रही थी, खाली इंडिया में नहीं विदेशों में भी एक्सपोर्ट कर रही थी। उसको देखा देखी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट जगी और वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने सोचा कि ये एक अच्छा मैन्युफैक्चरिंग ऑप्शन हो सकता है जिसको कि पूरे स्टेट में ग्रो करना चाहिए। तो इसको देखा देखी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने एक एसोसिएशन बनाया, इलेक्ट्रिक व्हीकल एसोसिएशन, जिसके अंडर सेम अम्ब्रेला में पूरे वेस्ट बंगाल से जितने भी ई रिक्शा मैन्युफैक्चरर है, डिस्ट्रीब्यूटर्स है, सेलर्स है, सब सबको एक ही अम्ब्रेला के अंडर लेके आए और उनको सबको बोला कि आप मिल के काम कीजिए, मिल के इस इंडस्ट्री को ग्रो कीजिए। और दोस्तों करीब करीब 40 ई रिक्शा मैन्युफैक्चरर्स एक साथ आए पूरे वेस्ट बंगाल से और वो मिल के अब काम कर रहे हैं। इसके अलावा 400 के करीब डिस्ट्रीब्यूटर्स और पता नहीं कितने डीलर्स सब एक साथ आए हैं इस ई रिक्शा इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए, वेस्ट बंगाल के ई रिक्शा इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए। और ये जो इंडस्ट्री है ये बांग्लादेश, नेपाल और अफ्रीकन कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट कर रही है और इस साल पाँच हज़ार करोड़ का बिजनेस किया है इस ई रिक्शा इंडस्ट्री में। अब आप कह रहे होगे भाई दूसरे स्टेट टेस्ला बना रहे हैं और बंगाल टोटो बना रहा है, भाई कुछ कर तो रहा है, एटलीस्ट कुछ मैन्युफैक्चरिंग बढ़ तो रही है, कुछ उम्मीद तो जग रही है, इससे भी कितना एम्प्लॉयमेंट मिला होगा लोगों को, आगे जाके टेस्ला भी बना लेंगे, कोई बात नहीं, ई रिक्शा बनाना भी कोई छोटा काम नहीं होता।
तीसरा अपडेट है Kolkata Book Fair से। दुनिया का सबसे बड़ा नॉन ट्रेड बुक फेयर 2024 18 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है कोलकाता में। दोस्तों, ये एशिया का सबसे ज़्यादा अटेंड किए जाने वाला बुक फेयर है, one of the biggest book fair है वर्ल्ड का। अगर हम नॉन ट्रेड की बात करें, मतलब जहाँ पे होलसेलर्स के लिए नहीं, जहाँ पे जनरल पब्लिक के लिए किताबें बेची जाती है, उसको नॉन ट्रेड बुक फेयर बोलते हैं। और इस कैटेगरी में सबसे बड़ा बुक फेयर है पूरे वर्ल्ड में Kolkata Book Fair. इस साल करीब करीब एक हज़ार से ज़्यादा स्टॉल्स लगने वाले हैं Kolkata Book Fair में, 25 से ज़्यादा देश आने वाले हैं। और पिछले साल 26 करोड़ के किताबें बिकी थी, इस साल उम्मीद है 28 से 29 करोड़ की किताबें बिकेंगी और 30 लाख लोग अटेंड करेंगे Kolkata Book Fair. तो आप भी अगर कोलकाता में रहते हैं तो 18 से 31 जनवरी तक कोलकाता के बुक फेयर में जाना मत भूलिएगा। चौथा अपडेट है वेस्ट बंगाल से कि Bagdogra Airport का दूसरा टर्मिनल बनना शुरू होने वाला है। क्वार्टर टू से, 2024 के क्वार्टर टू से ये बनना शुरू हो जाएगा और ये प्रोजेक्ट मिला है कल्पतरु प्रोजेक्ट्स इंटरनेशनल लिमिटेड को। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये टर्मिनल टू क्यों इंपॉर्टेंट था बागडोगरा के लिए। बागडोगरा एंट्री गेट है दार्जिलिंग, सिक्किम और भी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है वेस्ट बंगाल के, वहाँ के लिए एंट्री गेट है Bagdogra Airport. और धीरे-धीरे करके Bagdogra Airport पे बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ती जा रही थी, इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा था। Kolkata Airport के बाद Bagdogra Airport, airport West Bengal का one of the main airport बन, बन रहा था, बन के उभर रहा था। और पीक आवर में, पीक आवर में सिर्फ 400 लोगों को हैंडल कर सकता था Bagdogra Airport, यानी सोचिए कितना कम था ये। टर्मिनल टू बनने के बाद पीक आवर में 3800 और पैसेंजर्स को एकोमोडेट कर पाएगा Bagdogra Airport. तो सोचिए कितना बड़ा चेंज होगा, कितना बड़ा मैजिक होने वाला है Bagdogra Airport में। Bagdogra Airport का इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा बढ़ने वाला है, और ज़्यादा फ्लाइट्स आएंगी, और ज़्यादा ट्रैवल ईजी हो जाएगा, और ज़्यादा कनेक्टिविटी ईजी हो जाएगा Bagdogra Airport में। और Bagdogra Airport से नॉर्थ बंगाल, नॉर्थ ईस्ट जाने वाले लोग बढ़ जाएंगे, उनकी संख्या भी बढ़ जाएगी। तो, तो ये थे चार बड़े अपडेट्स वेस्ट बंगाल से। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।